प्रस्तुत है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम किसान की बात।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
बहुत स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम किसान की बात के आज के इस अंक में, जिसमें मैं हूं आपके साथ कोमल भारती।
और दोस्तों मैं हूं आपके साथ अरविंद भारद्वाज। स्वागत है आपका एक और नई कड़ी में, एक और नए विषय में और उससे जुड़ी हुई जानकारियों के साथ।
बिल्कुल, बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे जवाब होंगे और बहुत सारी जिज्ञासाएं जो आप सभी के मन में आज के विषय से संबंधित होंगी, उन सभी जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में एक मेहमान विशेषज्ञ भी हैं।
जी हाँ, और हम उनका स्वागत करते हैं। डॉक्टर आर एस बाना जी आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं। आप प्रधान वैज्ञानिक हैं, शाक्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से। सर बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद और सभी श्रोताओं को नमस्कार।
तो ये तो हुआ डॉक्टर साहब का परिचय, और अब देते हैं हमारे आज के विषय का परिचय। और आज का जो विषय है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी हो जाता है आज के समय में, क्योंकि ये जो समय चल रहा है ये उस फसल के लिए बहुत ज़रूरी समय है, और वो फसल न सिर्फ इंसानों के लिए बल्कि पशु के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
जी हाँ, उसका उपभोग हम दोनों ही करते हैं, पशु भी और इंसान भी। और सबसे अच्छी बात यह है, इसमें कम लागत वाली फसल है, मुनाफा बहुत ज़्यादा होता है, देखभाल भी कम करनी पड़ती है और इसमें पानी की आवश्यकता भी बड़ी कम होती है।
जी
जैसे कि उत्तर भारत में भी गर्मी बहुत ज़्यादा है और कहीं कहीं जगह पानी भी कम है।
जी।
मानसून आएगा तो उससे उनको फ़ायदा होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं कि आपको पानी के लिए कहीं भटकना पड़े या कुछ करना पड़े।
और साथ ही साथ उसमें ना तो आपको बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत है, ना बहुत ज़्यादा उर्वरकों की ज़रूरत है। तो ऐसे में इस खेती को करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो उसी की ढेर सारी जानकारियाँ आज के इस कार्यक्रम में आप सभी को मिलेंगी। हमारा आज का विषय बाजरे की दाना और चारे के लिए बिजाई, और इस विषय से संबंधित कोई भी सवाल आपके मन में है और कोई भी जिज्ञासा है तो आप सीधे हमें फ़ोन कर सकते हैं हमारे स्टूडियो में।
जी हाँ, और हमारे नंबर हैं 23421081 और दूसरा नंबर है 23421083।
और इस नंबर पर कॉल करने से पहले आप दिल्ली का STD code 011 लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो डॉक्टर साहब, अब अपने विषय की तरफ हम आते हैं और बाजरे की और जो हम बिजाई की बात आज हम करने वाले हैं वो चारा और दाने दोनों के लिए करने वाले हैं।
जी जी
तो दाना यानी जिसका उपभोग मनुष्य करता है और चारा यानी जिसका उपभोग जो है वो हमारे पशु करते हैं।
जी जी
तो इन दोनों में क्या फ़र्क होता है? इसके अलावा कि मतलब इनकी बिजाई में क्या अलग अलग समय होता है?
जी। अगर हम बाजरे की बात करें तो देश के असिंचित क्षेत्रों में तो ये काफ़ी प्रसिद्ध है, क्योंकि इसका एक तो गुणवत्तापूर्ण दाना होता है जो हम न केवल मानव पोषण के लिए बल्कि पशु पोषण में भी इसका उपयोग होता है। दूसरा, इसका हरा चारा जो कि बहुत पौष्टिक और सुपाच्य होता है और ऐसी परिस्थितियों में भी उग जाता है जहाँ पे बरसात कम होती है या मृदा में लवणता है या हल्की क्षारीयता है, उन क्षेत्रों में भी उग जाता है। तो विपरीत परिस्थितियों में और विशेषकर जो देश के असिंचित क्षेत्र हैं वहाँ पर पशुधन भी किसानों के जो फसल प्रणाली है, कृषि प्रणाली है, उसका एक अहम हिस्सा है। तो उन क्षेत्रों में जो दाने वाली और चारे वाली दोनों तरह की जो किस्में हैं, दोनों की किस्में अलग अलग उपयोग करनी चाहिए। कई बार क्या होता है कि जो दाने वाली किस्में हैं उन्हीं को उपयोग में ले लेते हैं चारे के लिए भी, तो उसमें क्या होता है, हरा चारा का जो वानस्पतिक वृद्धि है वो नहीं होती। तो जो संस्तुत किस्में हैं दाने के लिए उसको दाना उत्पादन के लिए लेना चाहिए और जो चारे वाली, जो हरे चारे के लिए संस्तुत किस्में हैं उन्हीं का उपयोग करना चाहिए। दूसरा, बिजाई में ये फ़र्क होता है कि दोनों की बीज दर अलग अलग रखी जाती है। जो चारे के लिए बोते हैं उसको घना बुआई करी जाती है और जो दाने के लिए उसमें 4 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज दर लगभग लेते हैं, क्योंकि थोड़ा दूर दूर लगाते हैं ताकि कल्ले अच्छे से निकले और उत्पादन अधिक हो।
जी हाँ, तो मुख्य रूप से जो बात है कि दोनों को अलग ही रखना चाहिए। अगर आप ह्यूमन कंजम्पशन की बात करें, अगर हम अपने खाने के लिए या बेचने के लिए बाजार में ले जा रहे हैं तो उसकी फसल अलग होती है। अगर आपका मुख्य उद्देश्य वो चारा पशुओं के लिए है तो उसके लिए अलग उसको बुआई करनी चाहिए ताकि दोनों को ही फायदा हो, क्योंकि जो पशुओं के लिए चारा है उसमें जैसा आपने बोला वनस्पति वृद्धि वगैरह वो बहुत ज़रूरी है ताकि वो पशुओं को फ़ायदा पहुँचाए। तो डॉक्टर साहब, अभी हम पहुँचेंगे उत्तर भारत में मानसून जहां आने वाला है, लेकिन कुछ जगहों पर है जहां मानसून आ चुका है और इसकी बुआई हो चुकी है, तो वो क्या ख्याल रखें, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे क्योंकि मानसून वहां आ चुका है और उन्होंने बुआई कर दी है वहां पर।
जी जी जी। बाजरे की बुआई ज़्यादातर मानसून के साथ ही शुरू हो जाती है और जो उत्तर भारतीय क्षेत्र हैं वहाँ पर जून के अंतिम सप्ताह से जुलाई का जो प्रथम पखवाड़ा है उसमें बिजाई करी जाती है। मध्य भारत के और दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर मानसून आ चुका है, तो वहाँ पर ये ध्यान रखना है कि जैसे ही मानसून आ जाए और आपको बुआई करनी है और जो उन्नत किस्में हैं जिनका जिक्र अभी हम करेंगे उनकी ही बिजाई करनी है ताकि आपको उत्पादन अच्छा मिले। ध्यान रखने वाली बात यह होती है कि आप जो मौसम की भविष्यवाणी इसमें आपके आकाशवाणी या जो अन्य माध्यम है, दूरदर्शन है, उनके से आप मौसम की जानकारी लेते रहें। यदि बारिश होने की संभावना हो तो उस अवस्था में बिजाई उस दिन नहीं करें, क्योंकि ये इसका दाने का आकार बड़ा छोटा होता है और बरसात, इसकी बिजाई करने के तुरंत बाद बरसात होने से पपड़ी बनने की समस्या आती है, जिससे कि अंकुरण विपरीत रूप से प्रभावित होता है। तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि मौसम कैसा रहेगा आने वाले 1-2 दिन में, और यदि एक बार अंकुरण हो गया तो फिर फसल चल पड़ती है, फिर इस तरह की कोई समस्या नहीं होती। तो ये थोड़ा विशेषकर मौसम का आपको ध्यान रखना होता है, और एक बार मौसम खुल जाए उसके बाद ही बिजाई करें। और बिजाई करने से पहले जैसे ही बरसात हो गई खेत की जुताई कर देनी चाहिए, ताकि जो घास फूस या खरपतवार उगे हैं उनको एक बार बीज नष्ट हो जाएंगे और फिर फसल की बिजाई करेंगे तो फसल में शुरुआती अवस्था में वो खरपतवारों से मुक्त होगी। और बाजरा एक ऐसी फसल है जो शुरुआती 20-25 दिन तक यदि खरपतवार मुक्त रह गई तो बाद में ये इसकी वृद्धि इतनी अच्छी हो जाती है कि ज़्यादा खरपतवार इसको नुकसान पहुंचा नहीं पाते हैं।
जी डॉक्टर साहब, कुछ जगहों पर लोगों ने ऑलरेडी जो हमारे किसान मित्र हैं बाजरे की फसल लगाई हुई है, जिसकी कटाई वगैरह चल रही है और हरे चारे के लिए जो लगाते हैं, उनको अब क्या करना चाहिए?
जी
क्या वो दोबारा उस फसल को लगा सकते हैं या फिर वहाँ क्या करना चाहिए या फिर उसमें क्या उनको खास ध्यान रखना चाहिए?
जी, हरे चारे वाली फसलों की बुआई दो मौसमों में की जाती है लगभग संपूर्ण बाजरा वाले क्षेत्र में। एक तो गर्मी में हरा चारा की उपलब्धता नहीं होती है तो रबी फसलों की कटाई के पश्चात यानी कि मार्च और अप्रैल के महीने में हरे चारे की बिजाई कर देते हैं। और वो फसल अभी आजकल तो ज्वार, बाजरा, मक्का इन सब की ही जो मल्टीकट किस्में आ रही है उनकी बिजाई करते हैं, तो उनकी 2 से 3 कटाई हो जाती है। तो उनका ये ध्यान रखना चाहिए जितनी भी मल्टीकट किस्में हैं कि जो कटाई करते हैं तो वो थोड़ा 7-8 सेंटीमीटर ऊंचाई से करें और कटाई के तुरंत पश्चात हल्की सिंचाई कर दें और 15 से 20 किलो नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर की दर से बिखेर दें, ताकि जो वानस्पतिक वृद्धि है वो अच्छी हो। और जो अभी चारे के लिए बिजाई करना चाह रहे हैं उनको मैं यही सलाह दूंगा कि जो चारे के लिए संस्तुत किस्में हैं जैसे कि AVKB 2 है, AVKB 19 है या राज बाजरा चरी 2 है, ऐसी जो चारे वाली किस्में हैं उन्हीं का बीज आप खरीद के रखें। और जैसे यदि मानसून आ गया है तो आप बिजाई कर दीजिए, नहीं तो जैसे ही मानसून आता है उसके तुरंत पश्चात बिजाई कर दीजिए, ताकि आपको बाद में समय पर हरा चारा मिलता रहे।
जी हाँ, तो डॉक्टर साहब अब हम आगे बढ़ें उत्तर भारत की तरफ, जहाँ पर अभी मानसून अभी आएगा और गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मिट्टी की प्रबंध और जो खेत तैयार करना है वो भी बहुत ज़रूरी है।
जी, जो गर्मी का मौसम जहाँ पे चल रहा है, जहाँ मानसून नहीं आया, उनमें खेतों की जुताई कर देनी चाहिए, ताकि जो मिट्टी है उसमें कीटों के लार्वा, अंडे या जो रोगों के रोगाणु पड़े हुए हैं या बहुत सारे खरपतवार हैं तो वो अधिक तापमान से मर जाएंगे और फसल को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। यदि शून्य जुताई विधि से खेती कर रहे हैं तो उसमें आपको जुताई नहीं करनी है, पर पूर्व फसलों के अवशेषों का एक आवरण मिट्टी पर बिछा के रखना है और जैसे ही मानसून आ जाए और बिजाई कर देनी है। रही बात मृदा उर्वरक प्रबंधन की बात है, तो जो जैविक खादें आप उपयोग करते हैं वो बुआई से लगभग 2 से 3 सप्ताह पहले ही उपयोग कर लें, यानी कि अभी सही समय है कि आप जो खाद है, देसी खाद है, गोबर की खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, उसको डाल दें ताकि जैसे ही मानसून आए और आप अपने खेतों की कुछ दिनों में आने वाले समय में बिजाई कर सकें। और जो बिजाई के समय जो उर्वरक हैं उनकी अगर हम बात करें तो जो कंपोजिट किस्में हैं, संकुल किस्में हैं, जो अपने किसान अपनी किस्में उपयोग करता है, तो उनका लगभग 60 किलो जो रिकमेंडेड डोज ऑफ नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन 60 किलो प्रति हेक्टर वो यूरिया से दें। इसके अलावा 30 से 40 किलोग्राम फास्फोरस और उतनी ही मात्रा में पोटास बिजाई के समय ही दे दें। बाद में जो खड़ी फसल है उसमें जो 60 किलो नाइट्रोजन थी उसमें से सिर्फ 1/3 बिजाई के समय देनी है, जो बची हुई 2/3 है उसको 2 भागों में बांटकर एक जो घुटनों की ऊंचाई तक जब फसल आ जाए तब, और दूसरा पुष्पन अवस्था के समय दे दें, तो जो फसल है उसको दीर्घकाल तक अंत तक पूरे जीवन चक्र में नाइट्रोजन की उपलब्धता होती रहेगी।
जी जी डॉक्टर साहब, जैसे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं चारे के लिए और दाने के लिए बिजाई की, तो क्या अलग अलग अगर कोई हमारे किसान मित्र जो हैं वो चारे के लिए कर रहे हैं बिजाई या दाने के लिए कर रहे हैं, क्या उसके लिए अलग अलग तैयारियां करनी ज़रूरी है?
जी जी, यदि आप बिजाई दाने के लिए कर रहे हैं तो उसमें बिजाई की दूरी सामान्यतः 45 सेंटीमीटर कतार से कतार की दूरी रखते हैं और जो बीज दर है वो 4 से 5 किलोग्राम प्रति हेक्टर उपयोग करते हैं।
जी
बहुत ही मोटा दाना हो किसी किस्म का तो 5 किलो प्रति हेक्टर तक भी उपयोग ले लेते हैं, नहीं तो 4 किलो प्रति हेक्टर पर्याप्त है। यदि आप हरे चारे के लिए फसल उगा रहे हैं तो उसमें कतार से कतार की दूरी 22.5 से 25 सेंटीमीटर रखते हैं और पौधे से पौधे की दूरी 8 से 10 सेंटीमीटर रखते हैं और जो बीज दर है वो लगभग दुगनी कर देते हैं, यानी कि 8 किलोग्राम प्रति हेक्टर की दर से आप बीज उपयोग करें, ताकि जो शुरुआत जो पौधे घने होंगे और घने पौधे होते हैं तो आपस में प्रतिस्पर्धा करते हैं और प्रतिस्पर्धा करने से वानस्पतिक वृद्धि अधिक होती है और जो रिप्रोडक्टिव ग्रोथ है बाद में उसमें वो दाना कम बनता है।
जी जी
तो दाना क्योंकि हरे चारे के लिए दाना तो चाहिए नहीं, तो उनकी शुरुआती वृद्धि अच्छी हो जाए तो वानस्पतिक वृद्धि की वजह से जो हरा, जो ग्रीन बायोमास जिसको बोलते हैं, हरा चारा का उत्पादन अधिक हो जाता है, तो घनी बिजाई उसकी करना आवश्यक है।
जी और डॉक्टर साहब, जैसे इसमें हम अगर किस्मों की बात करें तो चारे के लिए कौन सी किस्म बेहतर है और जो दाने के लिए है वो कौन सी किस्में बेहतर होंगी?
जी हाँ, दाने के लिए दो प्रकार की प्रमुख किस्में होती है, संकुल किस्में जिनको हम देसी किस्में भी बोलते हैं, और हाइब्रिड्स। तो आजकल हाइब्रिड्स काफ़ी पसंद किए जा रहे हैं, जिनका उत्पादन भी अधिक है, रोग और जो नई नवीन किस्में हैं हमारी वो रोगों और कीटों से काफ़ी हद तक लड़ने में सक्षम होती है। तो यदि हम हाइब्रिड्स की बात करें तो पूसा 1201 है, HHB 234 है, 226 है, और HHB 67 पहले एक किस्म हुआ करती थी बहुत पुरानी, उसका एक इम्प्रूव्ड वर्जन आया है, तो HHB 67 improved है। इसके अलावा जो पश्चिमी राजस्थान के क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों के लिए MPMH 17 है, MPMH 21 है, ये किस्में लगाई जाती है। गुजरात के जो क्षेत्र हैं उनमें GHB 905 या जैसे KHB 108 किस्म है, संपूर्ण भारत में लगाई जाती है। 86M84, 86M86, 86M89, Nandi 72, ये किस्में हैं जो हाइब्रिड्स हैं, अच्छा उत्पादन देती है और काफ़ी किसानों के द्वारा पसंद की जाती है। यदि संकुल किस्मों में बात करें तो पूसा 443 है, पूसा 383 है, इस तरह की किस्में आप लगा सकते हैं। और हरे चारे के लिए जैसे मैंने पूर्व में भी बताया कि AVKB 2 है, AVKB 19 है, राजबाजरा चरी 2 है, ये लगा सकते हैं।
जी हाँ, जी हाँ। और डॉक्टर साहब, इसके अलावा हम बीज उपचार वगैरह भी बात करेंगे, लेकिन खुशखबरी है हमारे किसानों के लिए, हम चाहेंगे कि वो हम उन तक ज़रूर पहुंचाएं। आने वाली 18 जून 2024 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किश्त जो है जारी की जाएगी और किसानों के लिए कुछ और अन्य कार्यक्रम भी हैं और उनकी भी शुरुआत की जाएगी। इस कार्यक्रम को लेकर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा आज नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी देते हुए केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने अपने उद्घोषण में क्या कहा, आइए वो सुनते हैं।
मैं प्रधानमंत्री जी का आभारी हूं कि कृषि जैसा महत्वपूर्ण विभाग का दायित्व हम लोगों को दिया है। विकसित भारत का संकल्प पूरा करने के लिए कृषि सबसे महत्वपूर्ण आधार है। कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। आज भी रोजगार के सबसे ज़्यादा अवसर कृषि के माध्यम से ही सृजित होते हैं और किसान देश के अन्न के भंडार भर रहा है और इसलिए हम अन्नदाता किसान को मानते हैं। कृषि और किसानों की सेवा हमारे लिए भगवान की पूजा जैसा है और इसलिए कार्यभार संभालते ही प्रधानमंत्री जी ने जो 100 दिन की कार्य योजना बनाने का दायित्व हर एक विभाग को सौंपा था, हमने 100 दिन की कार्य योजना की भी समीक्षा की है और उसको जल्दी हम जारी करेंगे। हम सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी अपने दो कार्यकालों में भी कृषि और किसान उनकी सर्वोच्च प्राथमिकता रहे हैं और किसानों के कल्याण के लिए अनेकों कदम उन्होंने उठाए हैं। मुझे इस बात की भी प्रसन्नता है कि प्रधानमंत्री जी ने तीसरी बार शपथ ग्रहण करने के बाद सबसे पहले हस्ताक्षर अगर किए तो किसान सम्मान निधि की 17वीं किस्त किसानों को जारी करने की फाइल ही उन्होंने साइन की और उनका सबसे पहला कार्यक्रम अगर तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद हो रहा है तो बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी में सिंगल क्लिक के माध्यम से किसानों के खाते में किसान सम्मान निधि डालेंगे। आप सब जानते हैं कि किसान भाइयों की आर्थिक प्रगति सुनिश्चित करने के लिए 2019 में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की योजना की शुरुआत हुई थी और अब तक लगभग 11 करोड़ किसानों को 3 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि किसान सम्मान निधि के रूप में दी जा चुकी है, सीधे उनके खातों में अंतरित की गई है। 18 जून को प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी 9 करोड़ 3 लाख किसान भाई बहनों के खाते में लगभग 20,000 करोड़ रुपए की राशि डालेंगे, हस्तांतरित करेंगे और उस दिन अन्नदाताओं की खुशहाली के साथ विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि का श्री गणेश हो रहा है। प्रधानमंत्री जी के साथ उनका कार्यक्रम तो काशी में होगा, काशी के कार्यक्रम के साथ ही उस कार्यक्रम में राज्यपाल महोदय, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, वहाँ के कृषि मंत्री सम्मिलित रहेंगे। देश में अलग अलग स्थानों पर वैसे तो सभी केवीके में कार्यक्रम होंगे, कृषि विज्ञान केंद्रों में, लेकिन 50 हमने विशेष रूप से चिन्हित किए हैं जहाँ अलग अलग केंद्रीय मंत्री जाएंगे, वर्चुअली कार्यक्रम से जुड़ेंगे और वहाँ जो एकत्रित किसान होंगे उस कार्यक्रम के लिए उनसे वो संवाद भी करेंगे। केवल केवीके में नहीं, सभी मंडियों में, ब्लॉक स्थानों पर और कई राज्यों में, हर गांव में, ग्राम पंचायतों में इस कार्यक्रम का आयोजन हो रहा है और लगभग 2 करोड़ किसान फिजिकली और वर्चुअली इस कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। इस कार्यक्रम के साथ साथ एक और प्रधानमंत्री जी का संकल्प है, लखपति दीदी। 3 करोड़ लखपति दीदी हमें बनानी है, 1 करोड़ बन चुकी, 2 करोड़ और। उसी का एक आयाम है कृषि सखी। किसानों की सहायता के लिए हमने कई कृषि सखियों को प्रशिक्षित करके उनको ट्रेनिंग देके तैयार किया है ताकि वो अलग अलग कामों में किसान को, खेती को सहयोग कर सके। ऐसी हमारी लगभग 30,000 कृषि सखियों को प्रशिक्षण दिया जा चुका है। ये प्रशिक्षण लगातार जारी रहेगा। कृषि सखियों में अधिकांश सेल्फ हेल्प ग्रुप की बहनें जो हर काम को बहुत गंभीरता के साथ करती हैं, तो उनको भी प्रशिक्षण जिनने पूरा किया है, सर्टिफिकेट प्रतीकात्मक रूप से 5 बहनों को वहां दिए जाएंगे, लेकिन 30,000 बहनों को अलग अलग जगह ये प्रशिक्षण के सर्टिफिकेट दिए जाएंगे और इस सर्टिफिकेट के बाद वो विभिन्न कामों में किसानों को सहयोग करके लगभग 60 से लेकर 80,000 रुपया अतिरिक्त रूप से साल में कमा सकेंगी, अतिरिक्त आय अर्जित कर सकेंगी। अभी इस कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ है, इसको लगातार आगे बढ़ाएंगे। मित्रों, इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण DD, DD Kisan, माईगव पर वेबकास्ट, विकासखंड कार्यालय से लेकर ग्राम पंचायतों, अलग अलग कृषि विज्ञान केंद्रों में और देश भर के 5 लाख से अधिक कॉमन सर्विस सेंटर्स पर भी किया जाएगा। आपके माध्यम से मेरी किसानों से अपील है कि इस कार्यक्रम में वो किसी भी माध्यम से सीधे भाग लेकर अलग अलग स्थानों पर और उसके अतिरिक्त भी विभिन्न संचार माध्यमों के माध्यम से इस कार्यक्रम से और प्रधानमंत्री जी से जुड़ने की कृपा करें। कृषि सखी कार्यक्रम अभी 12 राज्यों में हमने प्रारंभ किया है। गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान, उड़ीसा, झारखंड और आंध्र प्रदेश और मेघालय में ये शुरू किया है। कृषि में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए कृषि और ग्रामीण विकास मंत्रालय ने एक समझौता ज्ञापन पर भी हस्ताक्षर किए। दोनों मिलकर इस कार्यक्रम को चलाएंगे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि 6000 रुपया प्रतिवर्ष किसानों के खाते में सीधे अंतरित की जाती है 3 किस्तों में। इसके साथ साथ जो बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, 4 करोड़ से ज़्यादा किसानों को पीएम फसल बीमा योजना के अंतर्गत आर्थिक सुरक्षा की गारंटी मिली हुई है। मुझे ये बताते हुए प्रसन्नता है कि वैश्विक कीमतों में उछाल के बावजूद भी 11 लाख करोड़ की सब्सिडी उपलब्ध कराकर किसानों को सस्ती दरों पर खाद की उपलब्धता कराने का काम निरंतर जारी है। आज विशेष रूप से मुझे चूंकि प्रधानमंत्री जी का पहला कार्यक्रम तीसरी बार सरकार बनने के बाद किसानों का कार्यक्रम है, काशी में आयोजित हो रहा है, तो उस कार्यक्रम की जानकारी देने के लिए आज मैंने आपको आमंत्रित किया था। धन्यवाद।
साथियों, अभी आप सुन रहे थे हमारे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के संबोधन को, जिसमें कि उन्होंने बताया कि आने वाली जो 18 जून है उसमें प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त जो जारी की जाएगी और उसके अलावा बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम हैं जो किसानों के लिए सरकार लेकर के आने वाली है। बहुत सारी योजनाएं, बहुत सारी खुशखबरियां यानी कि हमारे किसानों के लिए आने वाली हैं इस आने वाली 18 जून को। तो आप सुन रहे थे उनका ये संबोधन। कार्यक्रम चल रहा है किसान की बात और कार्यक्रम में आज हम बातचीत कर रहे हैं कि आप बाजरा और दाना की चारा के लिए किस तरह से बिजाई कर सकते हैं और इस विषय पर हमारे साथ जो स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे विशेषज्ञ, उनका परिचय एक बार फिर से आप सभी को दे दें। डॉक्टर आर एस बाना, प्रधान वैज्ञानिक, सस्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और डॉक्टर साहब से बहुत सारी बातचीत चल ही रही है और इसके अलावा आपको कार्यक्रम में और भी बहुत सारी जानकारियां हमें देनी है, तो बस जुड़े रहिए कार्यक्रम में हमारे साथ। कार्यक्रम किसान की बात।
अरे अरे अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है। और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ?
अरे पहले ऐसा नहीं था। पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं, खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं।
सच है?
रे बेटे, एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ।
ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम किसान की बात। कार्यक्रम में आज हम बात कर रहे हैं बाजरा की दाना और चारे के लिए बिजाई विषय पर।
जी हाँ डॉक्टर साहब, ने बात की ज़मीन कैसे तैयार करनी है, मिट्टी और खेत को कैसे तैयार करना है, और आपने बताया कि बाजरे की अगर आप दाने के लिए ले रहे हैं कौन सी किस्में लें और उसके लिए कौन सी लें। अब बात आती है इनके उपचार की, कि बीजों को तैयार कैसे करें।
जी जी
बुआई का भी हालांकि आपने बताया भी कितनी दूरी रखनी चाहिए, फिर भी और हम चाहेंगे थोड़ा विस्तार में बताएं कि उपचार इनकी किस तरह से इनको लगाया जाए और सिंचाई किस तरह से प्रबंधन किया जाए, खासतौर से जब मानसून आए।
जी जी, बुआई, ठीक है, ठीक है जी। बाजरे की जो उन्नत किस्में हैं, यदि आप उन्नत किस्में बाजार से खरीद रहे हैं तो उपचारित होकर ही आती है, कवकनाशी से और इसके अलावा कीटनाशी से, और आप उस पर थैली पे लिखा भी होता है कि उपचारित है। अगर आप घर का बीज उपयोग कर रहे हैं तो उसको उपचारित करना अति आवश्यक है। बीज उपचार का फायदा यह है कि उसमें बहुत कम मात्रा में रसायनों का उपयोग करने से भी आप फसल को कीटों और रोगों से मुक्त रख सकते हैं। इसके अलावा कुछ जो जैविक खादें हैं उनका भी उपयोग करके बीज उपचार कर सकते हैं।
जी हाँ, बीज उपचार पर हम बातचीत जारी रखेंगे। कि कॉलर हमारे साथ मौजूद है, जल्दी से जानते हैं क्या है उनका प्रश्न। हेलो
जी,
हेलो
जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। अपना नाम बताएं और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
जी, मैं बब्बन यादव कुंडा प्रतापगढ़ से।
जी बब्बन जी, सवाल पूछें अपना।
जी, मैं पूछना चाहता हूँ, ये शंकर बाजरा हाइब्रिड का होता है जी, 1-2 दिन बाद जैसे बारिश हो जाए तो बुआई कर दें तो ये सही रहेगा कि हफ्ते 10 दिन बाद, जैसे खूब नमी हो खेत में?
इसमें बाजरे की बिजाई का ऐसा है कि मृदा का भी ध्यान रखना पड़ता है कि कब करनी है। तो जिन क्षेत्रों में हल्की मृदाएं होती है, रेतीली मृदाएं होती है, उसमें तो बरसात ज़्यादा नहीं हुई है तो बिजाई कर सकते हैं आप, उसी दिन भी कर सकते हैं या अगले दिन भी कर सकते हैं। जो भारी मृदा वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर पानी एक बार सूख जाए और ट्रैक्टर उसमें घुस सके, ऐसी अवस्था आने पर ही आपको बिजाई करनी चाहिए। और बिजाई करते समय ये ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि आने वाले 1-2 दिन में बरसात ना होने वाली हो, तो मौसम का भी आपको ध्यान रखते हुए बिजाई करनी है ताकि आपको जो हाइब्रिड है उसका अच्छा उत्पादन मिल सके। हम बात कर रहे थे बीज उपचार की, तो मैं उसमें ये बताना चाह रहा हूँ कि जो जैव उर्वरक हैं उनसे भी फसल को जो बीज है उनको उपचारित करके बिजाई करनी चाहिए। विशेषकर जो नाइट्रोजन के लिए एजोस्पिरिलम और फास्फोरस के लिए फास्फोरस घोलक जो जैव उर्वरक हैं उनका उपयोग करने से लगभग 25% उर्वरकों की मात्रा में बचत की जा सकती है। बीज उपचार का जो तरीका है वो ये है कि सबसे पहले कवकनाशी से, आजकल जैविक कवकनाशी भी आते हैं, जैसे ट्राइकोडर्मा है, उसका 4 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित कर दें, या उसकी जगह थायरम से बीज उपचारित कर दें, और उसके पश्चात कीटनाशी से बीज को उपचारित कर दें, जिसमें कि इमिडाक्लोप्रिड है, इस तरह के, या क्लोरोपाइरीफॉस है दीमक वाले क्षेत्रों में, तो उससे उपचारित करके बिजाई करने से जो कीट और रोगों से मुक्त रख सकते हैं। सिंचाई की बहुत अधिक आवश्यकता नहीं होती है बाजरे की फसल में, परंतु यदि फूल आते समय और दाना बनते समय मृदा में नमी की कमी हो तो उत्पादन विपरीत रूप से प्रभावित होता है। तो इसमें यह जरूर ध्यान रखना चाहिए कि उस समय यदि मानसून थोड़ा कमजोर रहता है तो उस दशा में पुष्पावस्था से पूर्व की अवस्था में और जो दाना बनने की अवस्था है उस समय एक सिंचाई, हल्की सिंचाई कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, आपने ढेर सारी जानकारी दी कि किस तरीके से हमारे किसान जो है बाजरे की बुआई कर सकते हैं चारे के लिए और दाने के लिए। लेकिन इसके अलावा हम जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब, कुछ मिथक होते हैं जो कि आम जनता के मन में चलते हैं कि बाजरा जो है खाना बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो आप उसको नहीं खा सकते हैं, सिर्फ सर्दियों में खाना चाहिए, तो आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी जी, ऐसा कुछ नहीं है। बाजरा एक बहुत ही पौष्टिक अन्न है जिसमें कि काफ़ी अच्छी तादाद में आयरन है, जिंक है और फास्फोरस है या अन्य खनिज लवण है, प्रोटीन है, ये पाए जाते हैं। और इसको बहुत सारे राजस्थान के ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे साल भर खाया जाता है और ऐसा कोई गर्मी और ऐसा इस तरह का कुछ है नहीं, तो आप ज़रूर खाएं।
जी
और आजकल तो मल्टीग्रेन में बाजरे को वर्ष भर मिलाकर देश की बहुत सारी जनसंख्या है जो खा रही है और हष्ट पुष्ट रह रही है।
डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी सारी जानकारी दी और इसके साथ साथ हमारे इस मिथक को भी तोड़ा कि बाजरा जो है आप सिर्फ सर्दियों में खा सकते हैं। तो यानी कि अगर इस मिथक को टूटने से हमारे बहुत सारे श्रोता हैं जो बाजरे को खाना शुरू करेंगे और जहां अगर हम देखें, चक्र देखें, तो उससे हमारे किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है।
जी,
आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आए।
धन्यवाद।
और धन्यवाद उन सभी श्रोता मित्रों का जो हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े और हमारे साथ टेलीफोन लाइंस पर भी जुड़े। और हम अपने सुनने वालों को बता दें कि आज के हमारे इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं शिवनंदन लाल। और इसी के साथ हमारे आज के इस कार्यक्रम किसान की बात का समय यहीं पर समाप्त होता है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।